नमस्कार दोस्तों, मैं शिवांश दुबे Learning Book पे आप सभी का स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, मध्यकालीन इतिहास पर यह हम लोग का पंद्रहवां वीडियो है, जिसके अंतर्गत हम लोग Mughal Kaal पर आधारित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर कर रहे हैं। दोस्तों, Mughal Kaal पर यह हम लोग का दूसरा वीडियो है। इससे पहले हमने एक वीडियो और किया है जिसमें महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर किया गया है, जिसमें और अभी दो तीन वीडियो और आएँगे Mughal Kaal पर, जिसमें Mughal Kaal पे आधारित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर किया जाएगा। दोस्तों, क्योंकि Mughal Kaal काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मॉडर्न हिस्ट्री के बाद मुगल मिडवल में Mughal Kaal ही एक ऐसा वो बचता है जिसमें काफ़ी क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और कोई भी क्वेरी हो आपकी तो आप लोग कमेंट बॉक्स में उसको साझा करेंगे। तो चलिए देर ना करते हुए हम लोग अपने प्रश्न की तरफ चलते हैं और इस वीडियो में आपको काफ़ी अच्छे अच्छे प्रश्न मिलेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे हम लोग को मनोबल काफ़ी ऊंचा उठता है, उत्साह मिलता है और हम लोग आपके लिए काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियो बना पाएंगे। चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित करने वालों में कौन शामिल नहीं था? तो कौन शामिल नहीं था आपको ये बताना है। ऑप्शन ए पंजाब का सूबेदार दौलत खां लोदी व उसका पुत्र दिलावर खां लोदी, ऑप्शन बी इब्राहिम लोदी का चाचा आलम खां लोदी, ऑप्शन सी मेवाड़ का शासक राणा सांगा, ऑप्शन डी चंदेरी का शासक मेदिनी राय। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आप लोगों ने कई बार पढ़ा होगा और अगर आप लोग ऊपर के तीन ऑप्शन देखे होंगे तो आपको काफ़ी कॉमन लगे होंगे। पंजाब का सूबेदार दौलत खां लोदी व उसका पुत्र दिलावर खां लोदी, और बी इब्राहिम लोदी का चाचा आलम खां लोदी, और ऑप्शन सी मेवाड़ का शासक राणा सांगा। तो इन तीनों लोग का हाथ था बाबर को आमंत्रित करने के लिए। तो अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। चंदेरी का शासक मेदिनी राय, जिसका कोई भी हाथ नहीं था बाबर को भारत में आमंत्रित करने के लिए। दोस्तों ये जो ऊपर के तीन ऑप्शन हैं, इन लोग का जो एम था ये था कि इब्राहिम लोदी को किसी तरह सत्ता से वंचित करना था और इसके लिए इन्होंने बाबर को आमंत्रित किया। इन्होंने ये सोचा कि बाबर इब्राहिम लोदी को हरा कर चला जाएगा, जिसके बाद हम लोग शासन करेंगे। लेकिन हुआ इसका जस्ट उल्टा। बाबर ने इब्राहिम लोदी को तो हराया पानीपत के पहले युद्ध में, लेकिन बाबर फिर वापस जाने के लिए राजी नहीं हुआ और उसने दिल्ली पर शासन करने शासन करने का निर्णय लिया, जिसके बाद से इन तीनों से भी इब्र बाबर की लड़ाई हुई, वो हम आगे क्वेश्चनों में डिस्कस करेंगे। तो मेन मकसद इन तीनों लोग का बुलाने का यही था कि इब्राहिम लोदी को सत्ता से वंचित करना, जिसके उसके बाद खुद को शासक के रूप में दिखाना, लेकिन हुआ इसका उल्टा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मुगल साम्राज्य के दृढ़ीकरण के दृष्टिकोण से सबसे निर्णायक युद्ध था। ऑप्शन ए पानीपत का प्रथम युद्ध, ऑप्शन बी खानवा का युद्ध, ऑप्शन डी सी चंदेरी का युद्ध, ऑप्शन डी घाघरा का युद्ध। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी खानवा के युद्ध के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। चलिए एक एक ऑप्शन करके देखते हैं। पानीपत के युद्ध के लिए तो आपके दो तीन लोगों ने इनवाइट किया था बाबर को इब्राहिम लोदी के खिलाफ लड़ने के लिए, जो कि पानीपत का प्रथम युद्ध हो गया। और दूसरा खानवा का युद्ध जो कि राणा सांगा और बाबर के बीच हुआ था। तो राणा सांगा खुद शामिल थे बाबर को इनवाइट करने के लिए, भारत में बुलाने के लिए राणा सांगा का बहुत बड़ा हाथ था। और राणा सांगा ने इस लोभ में बाबर को भारत में बुलाया था इब्राहिम लोदी के खिलाफ कि अगर बाबर पराजित करके इब्राहिम लोदी को चला जाता है तो कल को दिल्ली में राणा सांगा शासक करेंगे। लेकिन हुआ जैसे इसको उल्टा, और बाबर हालांकि आया और इसने पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी को हराया भी, लेकिन उसके बाद उसने जाने से इनकार कर दिया, जिसके बाद राणा सांगा काफ़ी गुस्सा हो गया और उसने युद्ध करने की ठानी और इसके परिणाम स्वरूप खानवा का युद्ध हुआ, इसमें बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ और इसमें राणा सांगा की हार हुई थी। और इसी युद्ध में दोस्तों बाबर ने जिहाद का नारा दिया था और ये काफ़ी महत्वपूर्ण युद्ध था जिसमें बाबर की विजय हुई थी। और दोस्तों सी चंदेरी का युद्ध, ये चंदेरी का युद्ध आपका बाबर वर्सेस मेदिनी राय के बीच हुआ था, जिसमें बाबर की विजय हुई थी। और चौथा आपका घाघरा का युद्ध जो कि पंद्रह सौ उनतीस में हुआ था, ये बाबर और अफगानों के बीच हुआ था। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दोस्तों मैं आपसे बताना चाहूंगा कि आपको क्वेश्चन में किसी भी प्रकार का डाउट हो तो आप प्लीज उसको कमेंट बॉक्स में साझा करिए, मैं आपको उसका क्लेरिफिकेशन देने का प्रयास करूंगा। और दोस्तों वीडियो को अंत तक देखने का प्रयास किया कीजिए, जिससे आपके सारे डाउट क्लियर हो सके। चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। किसने मुगल साम्राज्य की राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की? आरआरबी 2006 में पूछा गया प्रश्न। Option A Jahangir, option B Aurangzeb, option C Humayun, option D Shahjahan. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी शाहजहां के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। शाहजहां ने मुगल साम्राज्य की राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की।
दोस्तों, शाहजहां ने अपने नाम पर नवीन नगर शाहजहानाबाद की दिल्ली में स्थापना की और इस नगर का प्रमुख आकर्षण लाल किला के नाम से प्रसिद्ध हुआ। जो लाल किला दुर्ग था, ये इसी नगर का एक हिस्सा था जो कि काफ़ी प्रसिद्ध हुआ, जिसका निर्माण शाहजहां ने कराया था। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अकबर के युवावस्था में उसका संरक्षक कौन था? आरआरबी 2006 में पूछा गया प्रश्न। Option A Hemu, option B Faizi, option C Abu Fazl, option D Bairam Khan. काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में देखा जाता है। तो दोस्तों, अगर आप लोग ऑप्शन डी बैरम खां के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। और दोस्तों, बैरम खां ने 1556 से लेकर 1560 तक, यानी कुल चार सालों तक अकबर के संरक्षक के रूप में काम किया। और उसके बाद मक्का जाते हुए मुबारक खान ने बैरम खां की हत्या कर दी थी। और दोस्तों, बैरम खां की जो विधवा पत्नी थी उससे अकबर ने विवाह कर लिया था तथा उसके पुत्र अब्दुल रहीम को संरक्षण प्रदान किया था। तो चलिए, कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि संरक्षण काल क्या था, तो आप ध्यान रखिएगा 1556 से लेकर 1560 तक अकबर के युवावस्था में बैरम खां उसका संरक्षण था चार सालों के लिए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थान पर नादिर शाह ने चढ़ाई नहीं की थी? Option A Lahore, option B Karnal, option C Delhi, option D Kannauj. तो दोस्तों, अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। दोस्तों, नादिर शाह ने कन्नौज पर चढ़ाई नहीं की थी। बाकी ये तीनों ऑप्शन जो लाहौर, करनाल, दिल्ली है, यहाँ पर चढ़ाई की थी। 1738 के करनाल के प्रसिद्ध युद्ध में नादिर शाह ने मुहम्मद शाह को पराजित किया था। दिल्ली से वापस लौटते समय वह मयूर सिंहासन, कोहिनूर हीरा तथा दरिया नूर हीरा भी अपने साथ ले गया था। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किसने ऐसे बाग बगीचे जिसमें बहता पानी हो के निर्माण की परंपरा की शुरुआत की थी? Option A Babur, option B Sher Shah, option C Shahjahan, option D Akbar. तो दोस्तों, अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं बाबर, तो आप लोग बिल्कुल सही है। बाबर ने ऐसे बाग बगीचों की कल्पना की थी जिसमें पानी बहता हो और पानी बहता हो और काफ़ी लाइन से पेड़ हो और उसमें पानी बहता हो के निर्माण की शुरुआत की थी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी आत्मकथा नहीं है?
सॉरी, माफ कीजिएगा, निम्नलिखित में कौन सी आत्मकथा है ये बताना है। आरआरबी 2006 में पूछा गया प्रश्न। Option A Akbarnama, option B Humayunnama, option C Padshahnama, option D Tuzke Babri. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आप लोग आंसर करने का प्रयास करिए। आप लोग के पास पाँच सेकंड का टाइम है, आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करने का प्रयास करिए और लास्ट में अपना स्कोर भी साझा किया करिए कि आप लोगों ने कितने क्वेश्चन सही किए। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तुझके बाबरी, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। तुझके बाबरी एक आत्मकथा है। यह मुगल साम्राज्य के पहले सम्राट बाबर की आत्मकथा है जिसकी भाषा चगतई तुर्क है। और चलिए सारे ऑप्शन के विषय में जान लेते हैं थोड़ा-थोड़ा। अकबरनामा, और इसके अकबरनामा जो है ये अबुल फजल ने लिखी थी, जिसे आईने अकबरी भी कहते हैं। और दूसरा है हुमायूंनामा, इसके लेखक जो है गुलबदन बेगम है, ये एग्जाम में पूछा जाता है काफ़ी बार। और दूसरा है पादशाहनामा, और यह जो है जलालुद्दीन तबर तवई ने लिखी थी, जो कि शाहजहां के ऊपर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपको बताना है कौन सा ऑप्शन सुमेलित नहीं है। हुमायूं नामा हुमायूं, तुझके बाबरी बाबर, तुझके जहांगीरी जहांगीर, शाहजहां नामा मोहम्मद सलेह। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए हुमायूं नामा हुमायूं के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। राजा बीरबल की उपाधि किसे दी गई थी? Option A Mahesh Das, option B Raja Bhagwan Das, option C Vanmali Das, option D Raja Todarmal. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। राजा बीरबल की उपाधि ऑप्शन ए महेश दास को दी गई थी। 1528 में एमपी के घोघरा गांव में जन्मे महेश दास को अकबर ने राजा बीरबल की उपाधि दी थी। बीरबल की बुद्धिमत्ता और हाजिर जवाबी से प्रभावित होकर नवरत्नों में शामिल किया गया था बीरबल को। काफ़ी हाजिर हाजिर जवाब और काफ़ी बुद्धिमान थे। इन लोग की कहानियाँ हम लोग बचपन से ही सुनते आते हैं कि अकबर और बीरबल की कहानियाँ कि अकबर कैसे अपनी बुद्धिमानी से हर बार अकबर को परास्त करते थे या उनका सॉल्यूशन करते थे, रास्ता निकालते थे हर चीज़ का। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। औरंगजेब ने ज़्यादा भवनों का निर्माण नहीं करवाया। ऑप्शन ए उसे वास्तुकला में कोई रुचि नहीं थी, ऑप्शन बी राजमिस्त्री उपलब्ध नहीं थे, ऑप्शन सी वह मितव्ययी था, ऑप्शन डी उसे अपने शासनकाल में निरंतर युद्ध करने पड़े।
तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। उसे अपने शासनकाल में निरंतर युद्ध करने पड़े, इसीलिए वो ज़्यादा भवनों का निर्माण कार्य नहीं करा पाया। दोस्तों मोहम्मद मुहाउद्दीन मोहम्मद औरंगजेब का जन्म 3 नवंबर 1618 को उज्जैन के निकट दोहद नामक स्थान पर शाहजहां की पत्नी मुमताज महल से हुआ। औरंगजेब ने 21 जुलाई सोलह सौ अट्ठावन को अपना पहला राज्याभिषेक कराया और दूसरा राज्याभिषेक सोलह सौ उनसठ को दिल्ली में ही करवाया। तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि दो बार राज्याभिषेक कराने वाला मुगल शासक कौन था, तो ये आपका औरंगजेब था और इसने सोलह सौ अट्ठावन से लेकर सत्रह सौ सात तक शासन किया था। औरंगजेब ने इस्लाम धर्म स्वीकार न करने के कारण सोलह सौ पचहत्तर ईस्वी में सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या करवा दी थी, जो कि ये औरंगजेब से रिलेटेड फैक्ट थे, मैंने आपको बता दिए। काफ़ी बार एग्जाम में ये सब पूछ लिया जाता है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किस मुगल शासक का दो बार राज्याभिषेक हुआ? तो देखिए अभी मैंने आपको पहले ही बताया था और ये क्वेश्चन आ गया, काफ़ी बार पूछा गया है ये question. Option A Akbar, option B Jahangir, option C Shahjahan, option D Aurangzeb. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी औरंगजेब के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। औरंगजेब का दो बार राज्याभिषेक हुआ था, पहला 21 जुलाई सोलह सौ अट्ठावन को और दूसरा राज्याभिषेक 5 जून सोलह सौ उनसठ को दिल्ली में कराया गया था। और औरंगजेब को जिंदा पीर भी कहा जाता था। और औरंगजेब का जो शासनकाल था सोलह सौ अट्ठावन से लेकर सत्रह सौ सात तक, सोलह सौ अट्ठावन से लेकर सत्रह सौ सात तक। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ग्रांड ट्रंक रोड जोड़ती है, चारों ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग ऑप्शन को पढ़िए और आपके पास पाँच सेकंड का समय है, उसका आंसर करने का प्रयास करिए। तो दोस्तों आंसर आप लोग के सामने है, कोलकाता व अमृतसर। ग्रांड ट्रंक रोड कोलकाता व अमृतसर को जोड़ती है। इसके निर्माण तथा इसके पक्का कराने का श्रेय शेरशाह सूरी को जाता है। इसका विस्तार चार देशों में है, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश। इसकी लंबाई कुल 2500 किलोमीटर है और यह अफगानिस्तान से शुरू होकर बांग्लादेश तक फैला हुआ है और इसे वर्तमान में जीटी करनाल रोड के नाम से भी जाना जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वर्ष 1526 में लड़ी गई पानीपत की पहली लड़ाई बाबर से कौन पराजित हुआ था? Option A Ibrahim Lodi, option B Sher Shah Suri, option C Mohammad bin Tughlaq, option D Alauddin Khilji. काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, आप लोग देख लीजिए। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं इब्राहिम लोदी, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। पानीपत की प्रथम लड़ाई जो कि 1526 में हुई थी, इसमें इब्राहिम लोदी परास्त हुए थे बाबर से। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चढ़ते हैं।
शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है और काफ़ी इजी क्वेश्चन भी है। Option A Delhi, option B Agra, option C Sasaram, option D Lahore. तो दोस्तों इसका आंसर करने का आप लोग प्रयास करिए। सही आंसर आप लोग के सामने कुछ ही देर में होगा और सही आंसर है सी सासाराम। सासाराम एक कृत्रिम तालाब है, कृत्रिम तालाब के बीचों बीच स्थित है शेर शाह सूरी का मकबरा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अकबर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? Option A Kalanaur, option B Agra, option C Jama Masjid, option D Sikri. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं, अकबर का राज्याभिषेक कालानौर में हुआ था। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। थोड़ा सा फैक्ट जान लेते हैं इस क्वेश्चन के विषय में। 14 फरवरी 1556 को पंजाब में, पंजाब के कलानौर में अकबर का राज्याभिषेक हुआ था और यह उस समय यह युवावस्था में तो जिसके कारण बैरम खां को इनका संरक्षक बनाया गया था। और पानीपत की दूसरी लड़ाई 1556 में अकबर व हेमू के बीच लड़ी गई थी। और आप लोग जान लीजिए जो दूसरा जो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अकबर का शासनकाल 1556 से लेकर 1605 ईस्वी तक काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप लोग इसको ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। गुरु अर्जुन देव समकालीन थे। ऑप्शन ए बाबर के, ऑप्शन बी जहांगीर के, ऑप्शन सी शाहजहां के, ऑप्शन डी अकबर के। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी जहांगीर के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। गुरु अर्जुन देव जहांगीर के समकालीन थे। गुरु अर्जुन देव को अर्जुन देव को जहांगीर ने अपने राज्य के लिए खतरनाक मानता था, खतरा मानता था, इसलिए उसने उन्हें कैद करके फांसी की सजा सुना दी थी। और तेग बहादुर को औरंगजेब ने फांसी की सजा दी थी। तो आप लोग इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप लोग याद रखिएगा गुरु अर्जुन देव को फांसी की सजा आपके ये जहांगीर ने दी थी और गुरु तेग बहादुर को औरंगजेब ने फांसी की सजा दी थी। आप लोग इसको दिमाग में बिठा लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किस राजपूत वंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया? ऑप्शन ए सिसोदिया वंश, ऑप्शन बी परमार वंश, ऑप्शन सी चौहान वंश, ऑप्शन डी चंदेल वंश। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए सिसोदिया वंश के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है, सिसोदिया वंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? Option A Akbar, option B Shahjahan, option C Jahangir, option D Aurangzeb.
तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं औरंगजेब, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। औरंगजेब को आलमगीर कहा जाता था तथा जिंदा पीर भी कहा जाता था। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, आलमगीर और जिंदा पीर ये दोनों औरंगजेब के लिए इस्तेमाल होते हैं और कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। और आप लोग ये भी ध्यान रखिए, अगर किसी मुगल शासक की बात हो तो आप लोग ये ध्यान में रखिए कि उसका शासनकाल कहाँ से कहाँ तक था। तो औरंगजेब का शासनकाल सोलह सौ अट्ठावन से लेकर सत्रह सौ सात तक था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था? तो अगर आप लोग ऑप्शन ए मोहम्मद हुसैन के साथ जा रहे हैं, या ऑप्शन बी मोहम्मद खां, या ऑप्शन सी अब्दुल समद के, या ऑप्शन डी मीर सैयद अली, तो इसमें से कौन सा आंसर सही है? तो आप लोग उसके लिए आंसर का वेट करिए। और सही आंसर है दोस्तों ए मोहम्मद हुसैन। तो जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था मोहम्मद हुसैन को। चित्रकारी के लिए जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था। जहांगीर के शासनकाल में चित्रकारी अपने चमत चरमोत्कर्ष पे था। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, चित्रकारी किसके शासनकाल में चरमोत्कर चरमोत्कर्ष पे था? तो ध्यान रखिएगा जहांगीर के शासनकाल में चित्रकारी अपने चरमोत्कर्ष पे था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बाबर ने पहली बार पश्चिम से कहां होकर भारत में प्रवेश किया? Option A Kashmir, option B Sindh, option C Punjab, option D Rajasthan. दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी पंजाब के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। बाबर ने पहली बार पश्चिम से पंजाब से होकर भारत में प्रवेश किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? ऑप्शन ए 1526 ईस्वी में, ऑप्शन बी 1576 में, ऑप्शन सी 1605 ईस्वी में, ऑप्शन डी 1660 ईस्वी में। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी 1576 ईस्वी में जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। हल्दी घाटी का युद्ध 1576 ईस्वी में अकबर व मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप के मध्य लड़ा गया था, जिसमें कहा जाता है कि अकबर की विजय हुई थी। ध्यान रखिएगा सन काफी महत्वपूर्ण है, 1576 ईस्वी में हल्दी घाटी का प्रथम युद्ध हुआ था। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फैजी निम्नलिखित में से किसके दरबार में रहा? Option A Humayun, option B Dara Shikoh, option C Bahadur Shah Zafar, option D Akbar. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी अकबर के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। फैजी अकबर का दरबारी कवि था। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
किसके समय में मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की? Option A Akbar, option B Sher Shah, option C Babur, option D Aurangzeb. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी शेरशाह के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना शेरशाह के समय में की थी और यह दोहा और चौपाई छंद में लिखे गए हैं और इसकी जो भाषा है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो ध्यान रखिएगा ये अवधी भाषा में लिखी गई है। और इसके ऊपर दोस्तों एक मूवी भी बनी है, आप लोगों ने देखा भी होगा, तो आप इसके पटकथा से बिल्कुल परिचित होंगे। तो ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन को और टफ बनाने के लिए पूछ दिया गया कि किसके शासनकाल में पद्मावत की रचना की थी मलिक मोहम्मद जायसी ने, तो शेरशाह सूरी के शासनकाल में मोहम्मद मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की थी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दोस्तों आज का वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है क्योंकि आपको कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट बताने का प्रयास कर रहा हूं, क्योंकि पिछले वीडियोस में कुछ नया नहीं हो रहा था, तो मैंने इस बार थोड़ा सा पैटर्न चेंज किया है, आप लोग को थोड़ा और अधिक बताया जाए क्वेश्चन के बारे में, जिसको जिससे आप लोग एक क्वेश्चन कम करते पढ़ते समय कम से कम दो तीन प्रश्न आपके साथ में साथ तैयार होते चले। चलो चलिए चौबीसवां क्वेश्चन देखते हैं। किसने चौसा की लड़ाई पंद्रह सौ उनतालीस में हुमायूं को पराजित किया था? Option A Sher Shah, option B Maharana Pratap, option C Shivaji, option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों पंद्रह सौ उनतालीस में चौसे की लड़ाई में शेरशाह ने हुमायूं को पराजित किया था। तो अगर आप लोग ऑप्शन ए शेरशाह के साथ जा रहे हैं तो बिल्कुल सही है। और 1540 में बिलग्राम के युद्ध में शेरशाह ने पूरी तरह हुमायूं को पराजित कर दिया था और जिसके बाद 1540 से 1555 तक सूर वंश का शासन था दिल्ली पर। लेकिन पुनः 1555 में हुमायूं ने सरहिंद के युद्ध में अफगान शासक सिकंदर सूर को पराजित करके अपने खोए हुए साम्राज्य पर अधिकार कर लिया। और पंद्रह लेकिन दोस्तों 1556 ईस्वी में दीन पनाह भवन में पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर हुमायूं की मृत्यु हो गई। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दोस्तों ये दोनों युद्ध काफी महत्वपूर्ण हैं, चौसा का युद्ध और बिलग्राम का युद्ध। चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस में हुआ था और बिलग्राम का युद्ध आपका 1540 में हुआ था। दोनों युद्ध काफी महत्वपूर्ण है और दोनों युद्ध में शेरशाह सूरी की विजय हुई थी। लेकिन 1540 में जो बिलग्राम का युद्ध था ये पूरी तरह से दिल्ली की सत्ता पर शेरशाह सूरी को स्थापित कर दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हुमायूं का मकबरा कहाँ है? ऑप्शन ए दिल्ली में, ऑप्शन बी आगरा में, ऑप्शन सी फतेहपुर सीकरी में, ऑप्शन डी काबुल में। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं, हुमायूं का मकबरा दिल्ली में स्थित है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
किस मुगल शासक ने दो बार शासन किया? Option A Shahjahan, option B Humayun, option C Babur, option D Jahangir. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं हुमायूं, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। हुमायूं ने दो बार शासन किया था। 1540 में जब शेर शाह से बिलग्राम के युद्ध में पराजित हो गए थे हुमायूं, और उसके बाद 1555 में पुनः अपने साम्राज्य पर, अ, अपने साम्राज्य को प्राप्त किया था, जिस कारण ये दो बार शासन किया था इन्होंने, और 1556 में इनकी मृत्यु हो गई थी। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत में बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए हैदराबाद में, ऑप्शन बी सीकरी में, ऑप्शन सी औरंगाबाद में, ऑप्शन डी बीजापुर में। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी औरंगाबाद के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। बीबी का मकबरा जो कि ताजमहल की, ताजमहल की तरह ही है, वो औरंगाबाद में स्थित है और इसका निर्माण जो कराया था औरंगजेब ने कराया था। औरंगाबाद आपका महाराष्ट्र में स्थित है और औरंगजेब ने अपनी पत्नी की याद में इसे बनवाया था और उनकी पत्नी का नाम दिलरास बानो बेगम था। चलिए जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट है मैंने आपको बता दिए इसके विषय में। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फतेहपुर सीकरी स्थित लाल पत्थर से निर्मित शेख सलीम चिश्ती के मकबरे को किसने संगमरमर का करवाया? Option A Akbar, option B Jahangir, option C Shahjahan, option D Dara Shikoh. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी जहांगीर के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। तो उनतीसवां क्वेश्चन है, किस मुगल शासक को पहले आगरा में दफनाया गया, बाद में उसकी एक अफ-, अफगान विधवा शव को काबुल ले गई और वहां एक बाग में दफनाया? Option A Babur, option B Humayun, option C Akbar, option D Jahangir. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए बाबर के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी और आप लोग लाइक व शेयर के माध्यम से अपना प्यार दे सकते हैं और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।